Hello friends, welcome to RD business idea channel. आज के वीडियो में मैं आपको sabji के business को badhane के लिए कुछ ऐसे तरीके को बताने जा रही हूँ जिसको कर अगर आप अपनाते हैं तो उससे आप अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो वीडियो शुरू करते हैं। पहला आइडिया है ऑनलाइन। ऑनलाइन अब आप लोग सोच रहे होंगे कि online sabji का business हम कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी अभी sabji का business शुरू किया है और आपका बिजनेस नहीं चल रहा है उतना, तो आप क्या करें, अपनी शॉप का नंबर या फिर आपका खुद का कॉन्टैक्ट नंबर, अपनी शॉप का एड्रेस उसको social media पे डाल दीजिए, जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब। या फिर इसको badhane के लिए आप जो रेस्टोरेंट वाले होते हैं उनसे कांटेक्ट कीजिएगा। तो इससे क्या होगा कि लोग आपको जानेंगे और आपसे ये सब्जी खरीदेंगे। online sabji बेचने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक वेबसाइट बनानी पड़ेगी। अगर आप वेबसाइट नहीं बनाते हैं तो आप एक यूट्यूब पे चैनल बना के वीडियो में अगर आप डाल देते हैं कि आपके पास ये ये सब्जी अवेलेबल है, या फिर अपना खुद का फेसबुक या इंस्टाग्राम पे आपका पेज है, तो उस तरीके से आप अपने इस बिज़नेस को बढ़ा सकते हैं। दूसरा आइडिया है कि आप घर घर जाके, मतलब जैसे रेस्टोरेंट हो गया, होटल्स हो गए बड़े-बड़े, या फिर शादी पार्टी में जो ऑर्डर्स लेते हैं कैटरिंग वाले से, उनसे अगर आप कांटेक्ट करते हैं, क्योंकि शादियों में और जो छोटी-छोटी पार्टीज़ होती है उनसे अगर आप जो वहाँ के जो ओनर होते हैं उनसे कांटेक्ट करते हैं तो आप इस तरीके से एक sabji का business बढ़ा सकते हैं। तीसरा जो तरीका है वो है कि आप घर-घर जाके सब्जी बेचें, मतलब कि आप अपना एक विजिटिंग जो कार्ड होता है वो रखें। आपके पास कस्टमर आया और आप उसको उस एक तो फ्रेश और ताज़ा सब्जी दें, उसको ख़राब सब्जी ना दें, तो कस्टमर आपके पास दोबारा आएगा। अगर कोई कस्टमर घर से नहीं आ सकता तो आप उसको अपना कार्ड दे दीजिए और उसको बोलिए कि आप हमें कॉल कर दीजिए, हम आपके घर पे फ्रेश सब्जी पहुंचा देंगे। एक बार के लिए आपको खुद को मेहनत करनी पड़ेगी। अगर ये इस आइडिया से आपका बिजनेस चल जाता है तो धीरे-धीरे आप अपने आसपास एक स्टाफ रख लीजिए जो जो आपको ये काम, जिससे आपका काम हल्का हो जाए। इस तरीके से आप इस sabji के business को बढ़ा सकते हैं। देखो फ्रेंड्स, कोई भी बिजनेस करते हैं तो उसको badhane के लिए हमें ये जो आपकी sabji की रेट है उसमें थोड़ा परसेंट कम, मार्जिन पहले कम कमाना होगा। धीरे-धीरे मार्जिन कमाते हो तो कस्टमर को अगर आप सही और विजिबल रेट में सब्जी दे रहे हैं तो कस्टमर आपके पास दोबारा आएगा। अगर आप एक बार में उसको महंगी सब्जी दे देंगे और अच्छी सब्जी नहीं देंगे तो कस्टमर आपके पास नहीं आएगा। कस्टमर को बांधने के लिए आपको अपनी क्वालिटी के साथ कभी भी समझौता नहीं करना चाहिए। मेरे तो कहने का मतलब यही है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए। अगर और भी कोई आइडिया चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए।